तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे BE Aeronautical Engineering course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि BE Aeronautical Engineering का कोर्स आखिर क्या होता है, इसमें किस प्रकार के सब्जेक्ट्स होते हैं, आखिर यह कोर्स कितने वर्ष का कोर्स होता है, इस कोर्स का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है और अंत में दोस्तों मैं आपसे जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप इस कोर्स को आप पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो जैसे सारी बातों को मैं आपसे इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। तो आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल में। और अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको ये जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के खत्म होने के बाद उन वीडियोस को भी जरूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर आपसे मैं BE Aeronautical Engineering course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो बीई का मतलब होता है बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग और BE Aeronautical Engineering का जो कोर्स है वो एक अंडर ग्रेजुएट लेवल की डिग्री का कोर्स होता है। तो इस कोर्स के माध्यम से स्टूडेंट्स को एयरक्राफ्ट और स्पेसक्राफ्ट की डिजाइनिंग, डेवलपमेंट, टेस्टिंग और मेंटेनेंस के बारे में स्टडी करवाया जाता है। तो इसमें आपको principles of aerodynamics, structures, propulsions के बारे में भी आप स्टडी करते हो। तो इस कोर्स को करने के बाद आप काफ़ी सारी इंडस्ट्रीज में भी आप काम कर सकते हो, जैसे कि एविएशन, डिफेंस, एरोस्पेस एक्सेट्रा। तो जैसा कि आपको पता है कि एयर ट्रैवल और जो स्पेस एक्सप्लोरेशन की जो डिमांड है वो फ्यूचर में काफ़ी ज़्यादा होने वाली है। तो जो स्कोप है एरोनॉटिकल इंजीनियर्स का वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होने वाला है। तो इस लिहाज से देखा जाए तो यह कोर्स काफ़ी महत्वपूर्ण बन जाता है। अभी आपसे मैं कोर्स ड्यूरेशन के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यानी यह कोर्स आखिर कितने वर्ष का कोर्स होता है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह कोर्स 4 वर्ष का कोर्स होता है, जिसमें कुल 8 सेमेस्टर होते हैं। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूँ कि यानी आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो इस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए दोस्तों आपको जो 12th की जो क्लास है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। आपको 12th की जो क्लास है उसे आपको साइंस के सब्जेक्टों के साथ आपको पास करनी पड़ेगी, जिसमें आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और जो मैथमेटिक्स का जो सब्जेक्ट है वो आपको कंपलसरी पढ़ना ही पड़ेगा। तो तभी आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल हो पाओगे। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें अगर आप इस कोर्स को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो आप मेंटेनेंस इंजीनियर बन सकते हो, आप एयरक्राफ्ट प्रोडक्शन मैनेजर बन सकते हो, आप टेक्निकल इंजीनियर बन सकते हो, एवियोनिक्स इंजीनियर, एरोस्पेस इंजीनियर। इसके अलावा दोस्तों आप फ्लाइट टेस्ट इंजीनियर की जो जॉब है उससे भी आप हासिल कर सकते हो। तो जैसा अब आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से सेक्टर में आपको जॉब मिल सकती है। अभी आपसे मैं सब्जेक्ट्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार के जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो आप स्टडी करते हो। तो इस कोर्स में आप material science, basics of mechanics, environmental engineering, mathematics, Turning, performance study, practicals etcetera topics और जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो आप इस कोर्स के दौरान आप स्टडी करते हो। और भी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान आपको करवाए जाते हैं। तो थ्योरी के साथ साथ आपको जो प्रैक्टिकल की जो नॉलेज होती है वो भी आपको दी जाती है। पर कुछ यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेज के सिलेबस के हिसाब से जै जो सब्जेक्ट हैं वो डिफरेंट भी हो सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे BE Aeronautical Engineering course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी कई सारे कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको जय वीडियो कैसी लगी? अगर आपको जय वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।